Baby sweater जब Top to down बनता है यानी गले की तरफ से बनता है तो सिर्फ आस्तीन पे ही सिलाई करनी पड़ती है, क्योंकि नीचे के सभी पार्ट्स एक साथ बुनते हैं तो वहाँ हमको सिलाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसकी सिलाई या तो हम crochet से कर सकते हैं या फिर सुई से कर सकते हैं। यदि हमें crochet से अगर हम इसकी सिलाई करेंगे तो हमें थ्रेड काटने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो आज हम crochet से सिलाई कैसे करेंगे वो सीखते हैं। तो हम धागे को उंगली पे लपेट लेंगे और देखिए इसे उल्टा कर लेंगे और जो हम लास्ट ये फंदा बचा था इसको हम crochet पे ले लेंगे। इसको उल्टा ऐसे करेंगे, crochet पे ले लेंगे। फिर हमारा जो ये एज है देखिए इसमें हम दोनों में ऐसे crochet डालेंगे और एक लूप लेंगे और फिर दोनों को एक साथ लेके घटा देंगे। ये जितने एज हैं सारे में हमको ऐसे crochet डालना है। सारे एज में हम ऐसे दोनों को एक साथ लेंगे और ऐसे सिलते जाएंगे। देखिए ऐसे फ्रेश सिलाई होती है। दोनों को एक साथ लिया, एक लूप निकाला और दो का एक कर दिया। देखिए अच्छी तरह ये बाइंडिंग होते जा रहे हैं। इसी तरह करके हम सारे फंदे दोनों पार्ट्स को जोड़ लेंगे। बहुत ही आसान होता है और हमें अपना थ्रेड काटने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो देखिए फ्रेंड्स, पूरे आस्तीन की सिलाई हो चुकी है। देखिए इसे मैं सीधा करके दिखाती हूँ। तो इसके साथ ही baby sweater का सेकेंड पार्ट कंप्लीट होता है। अब हमारी मुलाकात थर्ड पार्ट में होगी।